दोस्तों, आने वाला जो टाइम है ना वो 5G का है। ऐसे में दोस्तों Redmi की तरफ से एक खबर आ रही है कि जो Redmi Note 10 है उसका एक 5G मॉडल बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। 23 अक्टूबर उसकी लॉन्चिंग डेट निकलकर सामने आ रही है और इसका price भी काफ़ी कम होने वाला है, सिर्फ साढ़े चौदह हज़ार रुपये में ही आपको 5G फ़ोन मिल जाएगा, जो कि होगा Xiaomi का Redmi Note 10 5G। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में पूरी डिटेल में जान लेते हैं कि इसके अंदर आपको कौन सा 5G चिपसेट देखने को मिलने वाला है और इसके एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशंस क्या होने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर इसके डिस्प्ले के बारे में मैं आपको बता दूं, इसमें आपको मिलेगी एक 6.5 इंचेस की IPS LCD डिस्प्ले, जिसकी पिक्सल डेंसिटी है 405 ppi। साथ में आपको प्रोटेक्शन के लिए भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन इसमें मिल जाएगी और जो इसका रिफ्रेश रेट है वो आपको इसमें मिलेगा 90Hz का रिफ्रेश रेट। अब दोस्तों अगर इसकी परफॉर्मेंस की बात की जाए, इसमें आपको मिलेगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 का चिपसेट, जो कि एक 5G चिपसेट है। उसके साथ में आपको ग्राफिक्स के लिए भी मिल जाएगा माली G57 MC2 और इसके अलावा आपको इसमें चार जी बी की रैम मिल जाएगी, साथ में आपको मिलेगी सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब दोस्तों अगर इसके कैमरास की बात कर लीजिए, आपको इसमें पीछे की तरफ मिल जाएगा ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप। प्राइमरी कैमरा आपको इसमें मिलेगा 48 मेगापिक्सल का कैमरा। इसके साथ जो दूसरा कैमरा दिया गया है वो आपको इसमें 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाएगा और तीसरा कैमरा भी आपको इसमें 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर मिलने वाला है। और आपको इसमें फ्रंट सेल्फी कैमरा एक ठीक ठाक कैमरा मिलेगा, क्योंकि वो आपको इसमें मिलने इसमें मिलने वाला है सिर्फ एक 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा। और इसके अलावा आपको इसमें एक बड़ी बैटरी मिल जाएगी, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, साथ में आपको फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी मिल जाएगी। एक 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको इसके बॉक्स के साथ ही मिल जाएगा। और इसके अलावा ये फ़ोन आपको ड्यूल सिम में भी मिल जाएगा और इसके अलावा एक अलग से मेमोरी कार्ड के लिए भी स्लॉट मिल जाएगा, यानी कि आपको इसमें ट्रिपल स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा और आपको इसमें 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी मिल जाएगा। और जो इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो ठीक इसके साइड पर मिलने वाला है, जहां इसका पावर ऑन ऑफ का बटन है वहीं पर आपको इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। और जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आपको इसमें एंड्रॉयड 11 की सपोर्ट देखने को मिल जाएगी। अब लास्ट में दोस्तों एक बार फिर से इसका price बता दूं, इसका price होने वाला है चौदह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये, यानी कि साढ़े चौदह हज़ार का फ़ोन होगा ये, जो कि होगा Xiaomi का Redmi Note 10 5G। तो दोस्तों आप लोगों को ये फ़ोन कैसा लगा अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching guys, bye bye.